सब्सक्राइब करें इस ताइम तो नौइंग कार चैनल को बेल का आइकन ज़रूर दबाएं मेरे न्यू अपडेट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अलो फ्रेंट्स मैं सब्सक्राइब को बताने वाला हूं कैसे कनेक करते हैं ब्लुटूथ मारतिय सुजुकी डिजायर वी एकसाई वारियंट में पहले वी एकसाई वारियंट में बटन सिश्टम आता था अब यह एलेक्ट्रोनिक टच आता है जैसा कि आप क्लियरली देख प ब्लुटूथ अपने फोन से तो 2021 में डिजायर वी एकसाई वारियंट पे अब एलेक्ट्रोनिक टच वाला मीजिक सिस्टम आता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो सबसे पहले आपको अपने फोन का ब्लुटूथ ओन कर लेना है जैसा कि मैं आपको दिखा दे रहा हूं यहां से आप अपना फोन का ब्लुटूथ ओन कर लिजिए यहां से आप सेट अप के आप्शन में जाएंगे यहां पे साउंड और दूसरी नंबर पे दिखेंगे ब्लुटूथ दिया हुआ है ब्लुटूथ का आप्शन यहां से आप नीचे चेंज कर लेंगे आप्शन य फिर यह टैप करेंगे पेरिंग को अप्षान आगया फिर आपको एक बार इस पर टैप करना है और यहां पर यह पेरिंग करने के लिए स्टार्ट हो गया माई कार के नाम से अब आप अपने फोन को आउन करके देख सकते हैं उसमें आपका विजिबिलिटी शो करेगा यह शो करेगा मेरे फोन में यह जैसा कि आप देख सकते हैं ऐविलेबल डिवाइज में माई कार आ गया आपको इस पर सिंपली टैप करना है कुछी सेकेंड में यह ब्लूतूथ आपके फोन से कनेक्ट हो जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं थोड़ी देर में आपका यह स्क्रीन पर आप्शन आजाएगा और यह कनेक्ट हो गया है और आटो ट्रांसर का आप्शन आता है इसमें आप यह सो नो जो चाहें वो कर सकते हैं यहां से बैक हो जाएंगे अभी अभी आपका पूरी तरीके से ब्लुटूथ कनेक्ट हो चुका है कुछ अगर नोडिस्फिकेशन अगर आपके फोन में आते हैं अलाओ करने के लिए तो आपको इसको सिंप्ली अलाओ कर देना है और इस तरीके से कनेक्ट करते हैं करना ना भूलें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए